हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जून मंथ का करंट अफेयर जो कि सेकंड वीक का है। अगर फर्स्ट वीक का आपने करंट अफेयर नहीं देखा है तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है, विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की सद्भावना राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, नेत्रा। इनका जो पूरा नाम है वो है एम नेत्रा। ये तेरह साल की हैं और ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। इनके फादर क्या नाम है? सी मोहन, और ये एक सैलून ऑनर है। जो ये सी मोहन है वो एम नेत्रा की पढ़ाई के लिए पाँच लाख रुपए बैंक डिपॉजिट कर रखा था। ठीक है, अब एम नेत्रा ने बाई फोर्सली ये पाँच लाख रुपए उनसे निकलवाकर कोविड उन्नीस के लोगों को मदद के लिए लगा दिया गया। इसी के कारण जो यूएनएडीपी है, मतलब United Nation Association for Development and Peace है, ये एम नेत्रा को goodwill ambassador to the poor नियुक्त किया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने भारत के किस एनजीओ को विश्व तंबाकू निषेध पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सीड्स। अगर सीड्स की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है sustainable environment and ecological development society. Sustainable environment and ecological development society, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस देश में राहुल श्रीवास्तव भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, रोमानिया। अगर हम रोमानिया की बात करते हैं तो रोमानिया की राजधानी है बुखारेस्ट और रोमानिया के राष्ट्रपति का नाम है क्लाउस योहानिस। साथ ही साथ कुछ और राजदूत हैं जो आपको याद रखने होंगे, जैसे कि मोनिका मेहता, इनको स्विट्जरलैंड का बनाया गया है, गायत्री कुमार ब्रिटेन की, सुशील कुम-, सुशील कुमार सिंघल पपुआ न्यू गिनी की, सीबी जॉर्ज कुवैत के, रवीश कुमार फिनलैंड के। तो ये सारे कुछ और राजदूत हैं जो आपको याद रखने होंगे। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एडिडास ने किसे भारत में अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Manushi Chhillar. Manushi Chhillar जो है वो रोहतक हरियाणा से बिलोंग करती हैं और ये 2017 में मिस इंडिया भी रह चुकी हैं। अगर हम बात एडिडास की कर लेते हैं तो एडिडास एक स्पोर्ट्स बनाने वाली कंपनी है जो जिसका एस्टैब्लिशमेंट 1924 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जर्मनी में है।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने सॉफ्ट पीओएस मतलब पॉइंट ऑफ सेल नामक डिजिटल पॉइंट ऑफ सेल समाधान लॉन्च करने के लिए मास्टर कार्ड इंडिया के साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी एक्सिस बैंक। अगर हम एक्सिस बैंक की बात करते हैं तो इसका एस्टैब्लिशमेंट उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके अभी तत्कालीन एमडी जो है वो है अमिताभ चौधरी और इसके अध्यक्ष का नाम है राकेश मखीजा। क्लियर है? अगर हम यहीं पे और बैंक की बात कर लेते हैं तो यूको बैंक का हेडक्वार्टर है कलकत्ता में, इसकी स्थापना 1943 में हुई है। एचडीएफसी का हेडक्वार्टर है मुंबई में, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है। आईसीआईसीआई बैंक का स्थापना मुंबई में हेडक्वार्टर है और स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने ये भाई world entrepreneur of the year 2020 पुरस्कार जीता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Kiran Mazumdar Shaw. ये कौन है? ये बायोकॉन कम बायोकॉन लिमिटेड की कार्यकारी अध्यक्ष है। ठीक है, ये किरण मजूमदार शाह जो है वो तीसरी भारतीय है पुरस्कार प्राप्त करने वाली, लेकिन अगर महिला में पूछा जाए तो वो पहली महिला है। अगर भारतीय में टोटल मेल और फीमेल मिला के पूछा जाए तब वो तीसरे भारतीय हैं। इससे पहले 2005 में ए आर नारायण मूर्ति को मिल चुका है और उसके बाद 2014 में उदय कोटक को मिल चुका है और फिर अभी 2020 में किरण मजूमदार शाह को मिला है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में थैंक्स मॉम नामक एक वृक्षारोपण अभियान शुरू किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश। और ये जो थैंक्स मॉम नामक एक वृक्षारोपण अभियान है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने और किसानों की मदद करना। एमपी से एक और चीज याद रखिएगा, एमपी ने हाल ही में मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना भी शुरू किया है। साथ ही साथ एमपी से याद रखिएगा बांधवगढ़, कान्हा, पन्ना, सतपुड़ा, माधव, वन विहार, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में ही है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने खाद्य वन परियोजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी केरल ने शुरू किया है। ठीक है, और इस योजना का मुख्य उद्देश्य है आदिवासी लोगों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करना। अगर हम केरल की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है पिनराई विजयन, यहाँ के गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ लोकसभा में 20 सीट है, विधानसभा में 140 सीट है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक ऑनलाइन कचरा प्रबंधन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश से एक और चीज याद रखिएगा, इन्होंने हाल ही में एक निगाह ऐप भी लॉन्च किया है।
कोविड फार्मा भी लॉन्च किया है और मोबाइल हैंडवाश सुविधा स्टेशन भी। तो ये तीनों चीज़ों का संबंध आंध्र प्रदेश से है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे जंक्शन को सीआईआई के द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए त्रिची, यानी त्रिचुरापल्ली, जो कि तमिलनाडु में है। क्लियर है? अगर हम बात सीआईआई की करते हैं तो सीआईआई का मतलब होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जिसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉलेजों में 100% प्रवेश की मुफ्त घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए असम। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अगले 10 वर्षों के लिए पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और किस पड़ोसी देश के बीच समझौता की मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी भूटान। अगर आप भूटान की बात करते हैं तो इसका कैपिटल है थिम्पू और यहाँ के राजा है होते हैं, उनके राजा का नाम है जिग्मे खेसर नमग्याल वांगचुक। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्रालय ने हाल ही में बी एस सिक्स नामक मानक वाले सभी वाहनों पर किस रंग की एक पट्टी लगाना अनिवार्य कर दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी हरा। अगर हम बी एस की बात करते हैं तो बी एस का फुल फॉर्म होता है भारत स्टेज। ठीक है, और ये आपने सुना होगा B S four, B S six, ये होता क्या है? ये एक तरह से इमिशन, पॉल्यूशन इमिशन स्टैंडर्ड्स हैं। क्लियर है? क्या है? पॉल्यूशन इमिशन स्टैंडर्ड है, जिसे हम लोग B S four, B S six के रूप में मेजर करते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए राज कौशल, राज कौशल पोर्टल और ऑनलाइन श्रमिक रोजगार एक्सचेंज शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी राजस्थान। ठीक है, ये राजस्थान होगा इसका सही आंसर। अगर हम बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान के जो सीएम है उनका नाम है अशोक गहलोत, राज्यपाल का नाम है कलराज मिश्रा। राजस्थान से कुछ इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, राजस्थान से याद रखिएगा, राणा प्रताप सागर परियोजना यही है, जवाहर सागर परियोजना यही है, और ये दोनों किस पे है? चंबल नदी पर स्थित है। राजस्थान से और याद रखिएगा रणथंभौर, केवलादेव, मुकुंदरा राष्ट्रीय उद्यान, ये सब भी कहाँ है? राजस्थान में ही है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू हिंसा और दुर्व्यवहार से गुजर रही महिलाओं की सुरक्षा और सशक्तिकरण के लिए स्त्री नामक कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद। अगर हम बात करते हैं स्त्री की, तो स्त्री का फुल फॉर्म है she triumphs through respect, equality and empowerment. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में नाबार्ड ने कोविड उन्नीस महामारी के चलते असम ग्रामीण विकास बैंक को कितने रुपए की विशेष चला निधि सुविधा देने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 270 करोड़ रुपए। अगर हम बात यहीं पे नाबार्ड की कर लेते हैं तो नाबार्ड का जो गठन है वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को हुआ था और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अभी इसके अध्यक्ष हैं कौन? गोविंदा राजल चिंताला। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में किस राज्य में प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी मणिपुर में किया गया है। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कृषि और बागवानी में वृद्धि करना। अगर हम मणिपुर की बात करते हैं तो मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एम बीरेन सिंह और राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है कि जून 2020 में किसके द्वारा कोविड बीप नामक ऐप लॉन्च किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जितेंद्र सिंह। ठीक है, और ये जो कोविड बीप नामक ऐप है इसको डेवलप किया गया है ईएसआईसी हैदराबाद के द्वारा। क्लियर है? और ये ऐप करेगा क्या? यह कोरोना वायरस संक्रमित मरीजों के लिए वायरलेस शारीरिक मापदंडों की पहली स्वदेशी निगरानी प्रणाली ऐप है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में एल विश्वविद्यालय द्वारा जारी पर्यावरण प्रदर्शक सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 168। और पहले नंबर पे कौन है? फर्स्ट पोजीशन पे है डेनमार्क। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी ने रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म में कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीदी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 1.16%, जो कि ऑलमोस्ट 568350 करोड़ रुपए के आसपास है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में किस राज्य में स्थित बागजान तेल कुआँ में भीषण आग लग गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी असम। और ये असम के कहाँ है? तिनसुकिया जिला में था, असम के तिनसुकिया जिला में है। और ये जो कुआँ है वो किसका कुआँ था? ऑयल इंडिया लिमिटेड का कुआँ था, ऑयल इंडिया लिमिटेड का कुआँ था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, जून 2020 में निम्नलिखित में से किसे नासा डिस्टिंग्विश सर्विस सम्मान सर्विस सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर ए, रंजीत कुमार ने। ठीक है, और ये पिछले रिसेंटली 30 साल से नासा के साथ काम कर रहे थे। अगर हम बात नासा की कर लेते हैं तो इसकी स्थापना 1958 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने कोविड उन्नीस से बचने के लिए अनन्या नामक कीटनाशक स्प्रे विकसित किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, defence institute of advance technology ने। अगर हम defence institute of advance technology की बात करते हैं तो यह डीआरडीओ द्वारा समर्थित एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में किया गया है। अगर हम बात अनन्या की करते हैं तो अनन्या एक जल आधारित स्प्रे है जो 24 घंटे तक प्रभावी रहता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी सीबीआईसी ने अगरबत्ती निर्माताओं द्वारा आयात किए जाने वाले बांस पर सीमा शुल्क 10% से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी 25% कर दिया है। अगर हम सीबीआईसी की बात करते हैं तो इसका गठन उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और अभी इसके चेयरपर्सन है उनका नाम है एम अजीत कुमार। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सरकार ने प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की पर ड्रॉप मोर क्रॉप घटक को लागू करने के लिए कितना धन आवंटित किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी 4000 करोड़ रुपए ने आवंटित किया गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मर्सर की 2020 कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी मुंबई। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफएसएसआई ने खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020 फूड सेफ्टी इंडेक्स 2020 जारी किया है, इसमें से कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी गुजरात। अगर हम बड़े राज्यों में बात करते हैं तो पहला स्थान तो गुजरात को दिया गया है, लेकिन अगर हम छोटे राज्यों में बात करते हैं तो पहला स्थान गोवा को दिया गया है। और अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं तो केंद्र शासित प्रदेश में पहला स्थान चंडीगढ़ को दिया गया है। ठीक है, अगर हम एफएसएसएआई की बात करते हैं तो एफएसएसआई का फुल फॉर्म जो है वो है food safety and standard authority of India, जिसकी गठन 2011 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किस राज्य सरकार को 1950 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए पश्चिम बंगाल को। और ये ऋण क्यों दिया गया है? कोविड उन्नीस स्थिति से निपटने और विकास कार्यों के लिए दिया गया है। अगर हम बात विश्व बैंक की कर लेते हैं तो विश्व बैंक का गठन 1944 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। और अभी इसके अध्यक्ष जो हैं उनका नाम है डेविड मालपास।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एथलीट्स इंटीग्रिटी यूनिट एआईयू ने एथलीट गोमती मारी गोमती मारीमत पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चार साल का। ठीक है, ये गोमती मारी मारीमुथु है जो तमिलनाडु की हैं। अगर हम एआईयू की बात करते हैं तो इसका गठन 2017 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मोनाको में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रोटरी इंडिया ने ई सामग्री प्रसारित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी एनसीईआरटी के साथ किया। अगर हम बात एनसीईआरटी की कर लेते हैं तो एनसीईआरटी का फुल फॉर्म होता है National Council of Educational Research and Training, जिसका गठन उन्नीस सौ इकसठ में हुआ है और हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। और एनसीईआरटी के अभी तत्कालीन अध्यक्ष के नाम है रमेश पोखरियाल। क्लियर है? अगर हम बात रोटरी इंडिया की करते हैं तो रोटरी इंटरनेशनल का गठन 1905 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो यूनाइटेड स्टेट में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नौका का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी आदित्य। और ये शुरू किसने किया है? केरल राज्य में शुरू किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस कंपनी ने ईसॉप प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी हीरो मोटर कॉर्प। क्लियर है? अगर हम हीरो मोटर कॉर्प की बात करते हैं तो इसका गठन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सा देश उष्णकटिबंधीय तूफान क्रिस्टोबॉल से प्रभावित हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अमेरिका ने। अमेरिका की अगर हम बात करते हैं तो इसका कैपिटल है वाशिंगटन डीसी में और इसकी करेंसी का नाम है डॉलर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन चरण सेठी का निधन हुआ है, ये कौन थे? तो अर्जुन चरण सेठी पूर्व केंद्रीय जल संसाधन मंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्यूएस ने वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 जारी की है, इसमें शीर्ष स्थान पे कौन रहा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, यानी एमआईटी। क्लियर है? ये जो एमआईटी है वो फर्स्ट पोजीशन पे है, ये स्टैनफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है वो सेकंड पोजीशन पे है और ये जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है ये थर्ड पोजीशन पे है। ठीक है, ये जो रैंकिंग जारी किया गया है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021, इसमें टोटल आठ भारतीय संस्थान को जगह मिली है, जिसमें सबसे पहले नंबर पे भारत के संस्थानों को देखा जाए तो सबसे पहले यानी टोटल ओवरऑल में एक सौ बहत्तरवां पोजीशन पे है आईआईटी बॉम्बे।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रूस के अलेक्जेंडर सस्टोव को डोपिंग टेस्ट में फेल होने पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है। अगर हम बात रूस की करते हैं तो इसकी राजधानी है मॉस्को, करेंसी है रूबल और यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ बिजली सहयोग के लिए समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी डेनमार्क के साथ। अगर हम डेनमार्क की बात करते हैं तो इसकी राजधानी है कोपेनहेगन और यहाँ की करेंसी है Danish crown. Danish crown. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मर्सर के 2020 कास्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी मुंबई। और ये टोटल अगर ओवरऑल वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में ये साठवें नंबर पे है। इंडिया में ये पहले नंबर पे है, लेकिन वर्ल्ड में ये साठवें नंबर पे है। और इसके बाद न्यू दिल्ली है जो कि पूरे वर्ल्ड में एक सौ एकवें नंबर पे है। अगर पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं तो पूरे वर्ल्ड में हांगकांग जो है वो पहले नंबर पे है, तुर्कमेनिस्तान दूसरे नंबर पे है और टोक्यो जो है वो तीसरे नंबर पे है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने पंचवटी योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया है। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है ग्रामीण विकास विभाग के माध्यम से मनरेगा योजना के अंतर्गत आवश्यक सुविधाओं से युक्त सभी विकास खंडों में पार्क और बागीचे विकसित किए जाएंगे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियरे कुर्नजीजा का निधन हुआ है, यह किस देश के राष्ट्रपति थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, बुरुंडी। अगर इसकी राजधानी की बात करते हैं तो इसका राजधानी है गिटेगा और करेंसी है बुरुंडियन फ्रैंक। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2020 तक भारतीय रेलवे में कौन सा वर्ष सबसे सुरक्षित रहा है जिसमें पहली बार रेल दुर्घटना में किसी भी यात्री की मौत नहीं हुई है? तो ये यही वाला सेशन है जो अभी करंट चल रहा है, मतलब 2019-20 वाले सेशन है। अगर हम बात रेलवे बोर्ड की कर लेते हैं तो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष का नाम है विनोद कुमार यादव। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसे उड़ीसा हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी सावित्री राठौर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस यानी world day against child labour कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 12 जून। और इस दिवस को मनाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? आईएलओ के द्वारा की गई थी, मतलब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम लोग बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने किया था। अगर हम आईएलओ की बात करते हैं तो आईएलओ की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में।
इस बार जो world against world day against child labour है, इसका जो थीम है वो है कोविड उन्नीस protect children from child labour now more than ever. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, medal of the order of Australia से किस भारतीय संगीतकार को सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी शोभा शेखर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमपेस ने संपर्क रहित एटीएम निकासी सक्षम बनाने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी मास्टर कार्ड। मास्टर कार्ड की अगर हम बात करते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क यूएसए में है। क्लियर है? चलिए अगर हम बात एटीएम निकासी सक्षम बनाने के लिए मतलब संपर्क रहित एटीएम की बात करते हैं तो यूएसए के बाद भारत ऐसा दूसरा देश है जो इस तरह के संपर्क रहित एटीएम की सुविधा उपलब्ध करवाया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पहले high range overhead equipment OHE पर एक डबल स्टेट कंटेनर ट्रेन को चालू करके एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये हमारा भारत का रेलवे है, मतलब इंडियन रेलवे है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में गहरे पानी में बचाव कार्य को अंजाम देने वाले डीएसआरबी कॉम्प्लेक्स का अनावरण किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी विशाखापट्टनम। अगर हम बात करते हैं डीएसआरबी की तो डीएसआरबी का फुल फॉर्म है डीप सबमर्ज रेस्क्यू व्हीकल। ठीक है, ये नौसेना, पूर्वी नौसेना कमान के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदरेज ग्रुप के एमडी एवं सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी निसेबा गोदरेज। ठीक है, अगर हम गोदरेज ग्रुप की बात करते हैं तो इसका गठन उन्नीस अठारह सौ संतानवे में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गार्गो इंटरनेशनल के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सोनू सूद, जो कि रिसेंटली बहुत ज़्यादा फेमस हुए हैं कोविड उन्नीस को लेकर। अगर हम गार्गो इंटरनेशनल की बात करते हैं तो गार्गो इंटरनेशनल एक लुब्रिकेंट बनाने वाली कंपनी है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में इस्तेमाल किए गए मास्क को डिस्पोज करने के लिए बिन उन्नीस और यूबी स्पोर्ट नामक डिवाइस लॉन्च किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि केरल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अमेरिकी महिला ने पृथ्वी के सबसे गहरे हिस्से तक पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A Kathy Sullivan, और ये नासा की पूर्व अंतरिक्ष यात्री भी रह चुकी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य ने कर्मभूमि पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि पश्चिम बंगाल। और ये कर्मभूमि पोर्टल है क्या? ये कर्मभूमि पोर्टल वो है कि जो आईटी व्यवसाय से, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मतलब आईटी फील्ड से जो रिलेटेड इंगेज लोग हैं, मतलब पेशेवर लोग हैं, वो अपने राज्य वापस लौटे हैं, उनको अपने राज्य में ही रोजगार मुहैया कराना ही कर्मभूमि पोर्टल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन कक्षाओं पर प्रतिबंध लगा दिया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कर्नाटक। अगर हम कर्नाटक की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है बी एस येदियुरप्पा, यहाँ के गवर्नर हैं वजुभाई बाला, यहाँ लोकसभा में 28 सीट है, विधानसभा में 224 सीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी रतन लाल ने। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव संसाधन मानव संसाधन की एनआईआरएफ रैंकिंग में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष नंबर पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी आईआईटी मद्रास। अगर हम बात करते हैं आईआईएससी बेंगलोर की तो ये सेकंड नंबर पर रहा है और आईआईटी जो दिल्ली है वो थर्ड नंबर पर रहा है। अगर हम एनआरआईएफ बात कर लेते हैं तो एनआरआईएफ का फुल फॉर्म है national institutional ranking framework. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे कब मनाया जाता है? यह एक्चुअली रंगहीनता जागरूकता दिवस है जो कि कब मनाया जाता है? तेरह जून को मनाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी थर्टीन जून। और इस बार का जो थीम है वो है मेड टू साइन। थीम याद रखिएगा, बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है थीम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी उत्तर प्रदेश ने। और ये है क्या? इस योजना के तहत सरकार कुछ लड़कों और लड़कियों को चयनित करेगी। जो लड़के चयनित होंगे उन्हें एक हजार रुपये और जो लड़कियां चयनित होगी उन्हें बारह हजार रुपये की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संगठन पूरी तरह से डिजिटल होने वाला निर्माण क्षेत्र का पहला संगठन बन चुका है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी एनएचएआई। अगर हम बात एनएचआई की कर लेते हैं तो इसकी गठन उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके जो अभी अध्यक्ष हैं उनका नाम है सुखबीर सिंह सिद्धू। क्लियर है? एनएचआई का फुल फॉर्म है national highway authority of India. Next question है हमारा, किस राज्य सरकार ने दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धाओं का दर्जा दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान।
गवर्नर हैं लालजी टंडन। यहाँ याद रखिएगा कान्हा, माधव, बांधवगढ़, पन्ना, सतपुड़ा, वन विहार, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी महाराष्ट्र ने। ठीक है, महाराष्ट्र से एक और चीज याद रखिएगा, ये मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एचडीएफसी बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Kaizad Bharucha. अगर हम एचडीएफसी बैंक की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में स्वास्थ्य सेवा श्रृंखला पोर्टल आरोग्य पथ किसने लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी C S I R. C S I R की अगर बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है council of scientific and industrial research, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुई है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने घर घर निगरानी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी पंजाब। पंजाब के मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के राज्यपाल का नाम है वीपी सिंह। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के स्वास्थ्य मंत्री जेबी मॉनलिंच ने कोरोना वायरस की वजह से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी चिली। अगर चिली की कैपिटल की बात करते हैं तो यहाँ की राजधानी है सैंटियागो। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी एक साल के लिए उनका जो टेन्योर है वो एक्सटेंड कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूटीआई म्यूचुअल फंड के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी इम्तियाज इम्तियाजार रहमान। ठीक है, अगर हम बात यूटीआई म्यूचुअल फंड की करते हैं तो इसका गठन 2003 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस पेमेंट बैंक एमएसएमई के लिए वेतन खाते की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी एयरटेल पेमेंट बैंक। ठीक है, एयरटेल पेमेंट बैंक जिसकी स्थापना 2017 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में सेंट्रल रेलवे ने यात्रियों की स्क्रीनिंग के लिए कौन सा रोबोट तैनात किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कैप्टन अर्जुन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार सरकार ने बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी पंकज त्रिपाठी को नियुक्त किया गया है।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा। नेक्स्ट जो करंट अफेयर का वीडियो होगा वो अगले वीक का होगा और वो अगले वीक में पब्लिश कर दिया जाएगा। अगर पीछे के फर्स्ट वीक के करंट अफेयर के वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। Thanks for watching.